Hello aspirants, welcome back to our channel gistbit. पिछले वीडियो में हमने आपसे सवाल किया था, what is juice jacking recently seen in the news? तो इसका जवाब है साइबर अटैक। इस साइबर अटैक के बारे में और जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहे। चलिए देखते हैं आज के पेपर में क्या स्पेशल है जो हमारे लिए नोट डाउन करना जरूरी है। सबसे पहले हम जानेंगे सर्वाइकल कैंसर फ्री फ्यूचर के लिए उठाए गए स्टेप्स के बारे में। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने 2030 तक 90-70-90 का टारगेट सेट किया है, जिसका मतलब है कि 90% गर्ल्स को फुल्ली वैक्सीनेटेड करना with H P V vaccine by age 15, 70% women का सर्वाइकल कैंसर स्क्रीनिंग टेस्ट करवाना by the age of 35 and 45 और 90% वुमेन विद सर्वाइकल कैंसर को ट्रीट करना। ये टारगेट माइलस्टोन्स रिप्रेजेंट करते हैं in the global effort to eradicate cervical cancer और इंडिया के कॉल फॉर एचपीवी वैक्सीनेशन के पाइवोटल रोल को हाईलाइट करना इन अचीविंग दिस गोल। दुनिया भर में 100 से भी ज़्यादा कंट्रीज ने एचपीवी वैक्सीनेशन प्रोग्राम्स इंप्लीमेंट किया है, resulting in a notable decline in the incidence of cervical cancer. Australia ने गर्ल्स के लिए एचपीवी वैक्सीनेशन का इनिशिएशन 2007 में लिया था और साथ ही इसे एक्सपांड किया फॉर बॉयज़ इन 2013 और ये पॉइज्ड है to eliminate cervical cancer by 2035। घर के नज़दीक 11 में से 6 south east Asian region countries जैसे कि Bhutan, Indonesia, the Maldives, Myanmar, Sri Lanka और थाईलैंड ने इंट्रोड्यूस किया है HPV vaccine nation wide. Bhutan पहला लो मिडिल इनकम कंट्री यानी कि एल एम आई सी है to introduce a nation wide HPV vaccination programs for girls 12 to 18 years in 2010 और अचीव किया initial coverage of 95% of targeted girls. Bhutan ही ऐसा पहला और ओनली एल एम आई सी है जिसने बॉयज़ को भी वैक्सीनेट करना स्टार्ट किया इन 2021। अब हम जानेंगे ट्राइबल ग्रुप्स के लिए सेंटर के प्लान्स के बारे में। ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री प्लान कर रहा है to collaborate with Indian Space Research Organisation यानी कि इसरो टू डिप्लॉय वी सैट यानी कि very small aperture terminal station pilot basis पे for around 80 tribal villages in Jharkhand, Madhya Pradesh, Odisha और Maharashtra to bring internet services. Tribal affairs ministry partnering भी कर रहा है एम्स दिल्ली के साथ to conduct advanced research on tribal health issues with special emphasis on sickle cell anemia और डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ्स जो कि ट्राइबल एरियाज में काम करते हैं उनके लिए ऑर्गेनाइज करेगा training programs. Bhagwan Birsa Munda chair of tribal health and haematology capital के एम्स में सेटअप करने का भी प्लान चल रहा है। इसके एडिशन में प्रपोजल भी लिया गया है to set up a similar specialised department for appropriate technology and entrepreneurship in collaboration with IIT Delhi and IIM Kolkata.
एक दूसरा प्रपोजल भी टेबल किया गया है to collaborate with IISc Bengaluru for setting up a training facility जो कि ऑफर करेगा courses on semiconductor to tribal students. अब हम बात करेंगे इंडिजिनस एक्सप्लोजिव डिटेक्टर्स के बारे में। यूनियन होम मिनिस्ट्री ने बताया है कि दो डिफरेंट कैटेगरीज के एक्सप्लोजिव डिटेक्टर्स इंडिजिनसली डेवलप किया गया है for the security forces by Electronics Corporation of India Limited, the Department of Atomic Energy and the Defence Research and Development Organisation. ये डिटेक्टर्स हैंडओवर किया गया है to the Director of the Intelligence Bureau. In detectors को हैंडओवर किया जाएगा by Intelligence Bureau to 12 identified security agencies for field deployment. ये डिटेक्टर्स बेस्ड है on an ion mobility spectrometry technique and the Raman backscattering principle. अब हम जानेंगे आरबीआई और बैंक इंडोनेशिया के लोकल करेंसीज के इस्तेमाल को लेके टू वे डील्स के बारे में। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई और बैंक इंडोनेशिया यानी कि बीआई ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी कि एमओयू साइन किया है for establishing a framework to promote the use of local currencies यानी कि इंडियन रुपी आईएनआर और द इंडोनेशियन रुपया यानी कि IDR for cross border transactions. ये एमओयू एस्टैब्लिश करेगा एक framework for cooperation in the area of cross border transactions in local currencies between India and Indonesia. Aim करता है at promoting the use of INR and IDR bilaterally. MOU cover करता है सारे current account transactions, permissible capital account transactions और any other economic and financial transactions जो कि दोनों भी देश अग्री करेंगे। ये फ्रेमवर्क एनेबल करेगा एक्सपोर्टर्स और इंपोर्टर्स को to invoice and pay in respective domestic currencies जो कि एनेबल करेंगे development of an INR IDR foreign exchange market. Use of local currencies optimize करेगा कॉस्ट और settlement time for transactions. General awareness के साथ साथ Vocabulary भी ज़रूरी है। तो अब हम जानेंगे कुछ नए वर्ड्स और फ्रेजेस के बारे में। सबसे पहला फ्रेज है money will make the mare go. इसका मतलब है कि अगर आपके पास पैसे हैं तो आप कुछ भी हासिल कर सकते हैं। दूसरा वर्ड है मीली माउथ पर्सन। इसका मतलब है वो इंसान जो कि प्लेनली या डायरेक्टली नहीं बोलना चाहता है, स्पेशली तब जब ये उसे ऑफेंड करने वाला हो या वो अपने आप को असर्ट करने से डर रहा हो। तीसरा वर्ड है टू डिस्पोज ऑफ। इसका मतलब है जो नहीं चाहिए या जो नहीं रखना है उससे छुटकारा पाना।
आज का आखिरी वर्ड है एक्सपीडिएंट। इसका मतलब है to an end, not necessarily a principled और एथिकल वन, या फिर serving to promote your interest या अप्रोप्रिएट टू अ पर्पस या प्रैक्टिकल। अब हम जानेंगे जूस जैकिंग के बारे में। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई ने कॉशन किया है against charging mobile phones in public ports due to the increasing threat of juice jacking. ये एक साइबर अटैक है जिसमें हैकर्स इंजेक्ट करते हैं malware into public USB charging stations, जिससे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस कॉम्प्रोमाइज होते हैं। ऐसे इंसिडेंट्स ऑफन ऑकर होते हैं in spaces like airports, hotels and shopping centres. इस तरह का अटैक डिवाइस को लॉकआउट और अनऑथराइज्ड एक्सेस दिलवा सकता है, enabling cyber criminals to steal personal data and passwords. इसलिए पब्लिक एरियाज में विजिलेंट रहना ज़रूरी है अपने डिवाइसेस को प्रोटेक्ट करने के लिए। आज के लिए बस इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी वीडियोस हेल्पफुल लग रही होगी। जाते जाते आपके लिए एक सवाल है, what is the theme of rare diseases day 2024? इसका जवाब कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।